Hello student, welcome my YouTube channel learn and teach में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे working of parabolic solar cooker के बारे में कि आखिर में Parabolic Solar Cooker कैसे काम करता है। लेकिन इससे पहले आपको समझना होगा कि आखिर में Parabolic Solar Cooker होता क्या है। देख सकते हैं मैंने नीचे में Explain करके बताइए लिखी हुई क्या है। Parabolic Solar Cooker एक खाना पकाने का उपकरण है जो भोजन और तरल पदार्थों को पकाने या गर्म करने के लिए सीधे सूर्य की ऊर्जा का उपयोग करता है। इस Parabolic Solar Cooker में पैराबोलिक रिफ्लेक्टिव मिरर का उपयोग किया जाता है जो सीधे सूर्य के प्रकाश को कुकिंग पोट पर इकट्ठा करता है, जिसके कारण कुकिंग पोट गर्म हो जाता है और खाना तैयार हो जाता है। मतलब कहने का मतलब है कि Parabolic Solar Cooker को आप एक तरह का डिवाइस बोल सकते हैं, आप इसे एक तरह का उपकरण बोल सकते हैं जो सूर्य की रोशनी के सहयोग से खाना को पकाने का काम करता है। कोई भी अगर पानी है तो उसको गर्म करने का काम करता है, ठीक है। ये जो Parabolic Solar Cooker होता है एक तरह का solar cooker का यहाँ पर टाइप होता है, इसका थर्ड टाइप होता है, ठीक है। ये जो Parabolic Solar Cooker होता है इसमें उपयोग किया जाता है पैराबोलिक रिफ्लेक्टर मिरर का, जो यहाँ पे सर्कुलर सा होती है और पूरी तरह से कर्व होती है, जो यहाँ पे सन की लाइट को एक जगह इकट्ठा करने का काम करती है। और इसके बीच में हम उपयोग करते हैं कुकिंग पोट का, जो यहाँ पे एक रोड के सहयोग से यहाँ लटकी हुई रहती है। जब यहाँ पे सन की लाइट इसके ऊपर पड़ती है तो यहाँ पर सन की लाइट एक जगह इकट्ठा कर देती है पोट के ऊपर, कुकिंग पोट के ऊपर, और पूरी तरह से यहाँ पे जो पोट है एक घंटा से डेढ़ घंटा के दौरान पूरी तरह से गर्म कर देती है। और इसके अंदर कोई भी खाना को रखेगा तो उसे कुक कर देगी, इसके अंदर कोई भी पानी को रखिएगा तो पूरी तरीके से ये क्या काम करेगी, उसे खौला देगी। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे Parabolic Solar Cooker यहाँ पे काम करता है। सन की लाइट के सहयोग से यहाँ पे कोई भी खाना और कोई भी पानी को यहाँ पे कुक करके यहाँ पे बॉयल करने का काम करता है, ठीक है। तो चलिए अब समझते हैं इसका कंस्ट्रक्शन के बारे में कि आखिर में Parabolic Solar Cooker कैसे बना होता है, कौन कौन पार्ट है, कंपोनेंट के क्या क्या नाम होते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले क्या होती है, Parabolic Solar Cooker को बनाने के लिए सबसे पहले यहाँ पे एक बड़ी सी सर्कुलर डी जैसी होती है, जिसको एक तरह पैराबोलिक रिफ्लेक्टर मिरर बोलते हैं, जो पूरी तरह से कर्व होती है, मतलब यू के शेप में होती है, ठीक है। देख सकते हैं सन की लाइट को पूरी तरह से रिफ्लेक्ट करने का काम करती है और एक जगह इकट्ठा करने का काम करती है। ये एक तरह का लुमिनस जैसी होती है, एक तरह का चमकदार होती है, ठीक है। अब क्या काम करते हैं, ये जो पैराबोलिक जो रिफ्लेक्टर मिरर है इसके बीच में कुकिंग पोट का इस्तेमाल किया जाता है, जो ब्लैक रंग से पेंटेड होती है, ठीक है। ये ब्लैक रंग से इसीलिए इसको पेंट किया जाता है कि यहाँ पे सन की लाइट जब पड़े इसके ऊपर तो ये पूरी तरह से हीट को अपने अंदर एब्जॉर्ब कर ले और जल्दी से खाना को कुक कर दे, ठीक है। अब क्या होती है, ये जो कुकिंग पोट है जो पैराबोलिक रिफ्लेक्टर मिरर की जब बीच में लटकाई जाती है और इसको लटकाने के लिए यहाँ पे उपयोग किया जाता है एक तरह का रोड का, जिसको आप बोल सकते हैं सपोर्ट फॉर कुकिंग पोट, ठीक है। तो यहाँ पर सपोर्ट यहाँ पे दी जाती है कुकिंग पोट को, यहाँ पे लटकाने जाती है, जहाँ पे सन की लाइट यहाँ पे पैराबोलिक रिफ्लेक्टर मिरर के सहयोग से एक जगह इकट्ठा होकर हमारा डायरेक्ट कुकिंग पोट के ऊपर पड़ सके, ठीक है। क्या होती है, इस पैराबोलिक रिफ्लेक्टर मिरर और इसके जो कुकिंग पोट है इसको अपनी जगह पर खड़ा रखने के लिए यहाँ पर रैक का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है, जिसको एक तरह का सपोर्टिंग स्टैंड भी आप बोल सकते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरह से यहाँ पे सिंपल कंस्ट्रक्शन हो जाती है Parabolic Solar Cooker की, ठीक है। ये जो Parabolic Solar Cooker जो होता है, अगर आप इसका रियल इमेज देखिएगा तो आपके सामने कुछ ऐसा नजर आएगी, ठीक है। तो कुछ ऐसा नजर आती है रियल व्यू से देखिएगा तब। तो चलिए अब समझते हैं इसका वर्किंग के बारे में कि आखिर में Parabolic Solar Cooker कैसे काम करता है, आखिर में किस तरह से सन की लाइट के सहयोग से ये कोई भी खाना को कुक कर देता है, कोई भी पानी को बॉयल कर देता है, ये चीज़ को समझते हैं, ठीक है। देखिए सबसे पहले क्या होती है, Parabolic Solar Cooker को सबसे पहले सन के लाइट के नीचे रख दीजिए, ठीक है, उसे एडजस्ट कर दीजिए और यहाँ कुकिंग पॉट को यहाँ पर लटका दीजिए और इसके अंदर खाना को डाल दीजिए, ठीक है। कम से कम एक से डेढ़ घंटा के दौरान क्या होगी कि सन की लाइट पैराबोलिक रिफ्लेक्टर मिरर के ऊपर पड़ेगी और पूरी तरह से कर्व होने के कारण ये क्या काम करेगी, पूरी तरह से सनलाइट को रिफ्लेक्ट कर देगी और रिफ्लेक्ट करने के बाद एक जगह इकट्ठा कर देगी कुकिंग पॉट के ऊपर, ठीक है। कुकिंग पॉट के ऊपर पूरी तरीके से सन की लाइट यहाँ पर स्ट्राइक मारेगी यहाँ पर रिफ्लेक्ट होने के बाद, ठीक है। देख सकते हैं किस तरह से सन की लाइट हमारा कुकिंग पॉट के ऊपर यहाँ पे स्ट्राइक कर रही है, ठीक है। और कम से कम एक से डेढ़ घंटा ये कंटिन्यू ऐसे सन की लाइट इसके ऊपर पड़ती रहेगी कुकिंग पॉट के ऊपर। तो कुकिंग पॉट यहाँ पे क्या होती है, उसकी जो कलर ब्लैक होती है, जो सन की लाइट क्या काम करती है, एक तो डायरेक्ट भी यहाँ पे एब्जॉर्ब करती है, ठीक है, और दूसरी पैराबोलिक रिफ्लेक्टर मिरर के सहयोग से जो रिफ्लेक्ट होकर आती है उसको भी एब्जॉर्ब करती है, ठीक है। जब एब्जॉर्ब करेगी क्या होगी, कम से कम एक से डेढ़ घंटा के दौरान ये पूरी तरीके से हीट हो जाएगी, ठीक है। हीट हो जाएगी तो क्या होगी कि इसके अंदर जो भी यहाँ पे खाना है वो कुक हो जाएगी, अगर इसके अंदर कोई पानी है तो पूरी तरीके से बॉयल हो जाएगी, ठीक है। कुछ इस तरह से Parabolic Solar Cooker यहाँ पे वर्क करता है। इस तरह से यहाँ पे सन के लाइट के सहयोग से इसके अंदर कोई भी खाना को रखते हैं तो कुक कर देती है एक से डेढ़ घंटा के दौरान, ठीक है। तो मुझे आशा है कि आपको Parabolic Solar Cooker के बारे में बढ़िया तरीके से समझ में आ चुका होगा। और चैनल में नए आए हुए हैं तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करते हुए जाइए और अपने दोस्तों से जरूर वीडियो को शेयर कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।